विधानसभा चुनाव के exit poll के बाद पहली बार पीसीसी चीफ गोविंद सिंह डोटासरा ने बयान दिया। डोटासरा ने सभी सर्वे और exit poll पर सवाल उठाते हुए राजस्थान में फिर से कांग्रेस की सरकार बनने का दावा किया है। डोटासरा ने गहलोत सरकार के पांच साल के गुड गवर्नेंस, जल कर, जन कल्याणकारी योजनाएं, शानदार मैनेजमेंट के बदौलत प्रदेश में जनता कांग्रेस की सरकार बना रही है कहा। डोटासरा ने BJP पर हमला बोलते हुए कहा कि BJP में सीएम पद के कई दावेदार हैं। BJP के कई दिग्गज नेता मुंगेरी लाल के हसीन सपने देख रहे हैं।
देखिए, राजस्थान की जनता ने मन बना करके कांग्रेस की नीतियां, कांग्रेस की जो योजनाएं और कांग्रेस की जो गुड गवर्नेंस और जो संगठन की मेहनत, राहुल गांधी जी की जो भारत जोड़ो यात्रा जिस उद्देश्य को लेके के की गई थी और खड़गे साहब का नेतृत्व, इन सब को मिला करके राजस्थान में भारी बहुमत के साथ में कांग्रेस के पक्ष में मतदान हुआ है और रिजल्ट जो आएंगे वो एक तरीके से चौंकाने वाले होंगे कि हम जो उम्मीद कर रहे हैं उनसे भी कहीं अधिक कांग्रेस के पक्ष में जाने वाले हैं। देखो, जीत की गणित तो जनता तय करती है, तो जनता माई बाप होती है और जनता ने समर्थन दिया है और हमारी सरकार ने जो अच्छे काम किए थे और कार्यकर्ताओं ने जो मेहनत की है, दिन रात खून पसीना एक किया है और हमारे नेतृत्व ने, खड़गे साहब ने, राहुल गांधी जी ने, प्रियंका गांधी जी ने जो कंपेनिंग यहाँ पर की है, हम लोग आज सत्ता में दोबारा आ रहे हैं। कि कोई नीति नहीं थी, उसके पास कोई एजेंडा नहीं था, पाँच साल में उसने कोई ऐसा विपक्ष की भूमिका में कुछ किया नहीं। वो तो मुंगेरी लाल के हसीन सपने देख रहे थे, आठ दस एक मुख्यमंत्री बने बैठे थे। यहाँ पर आप देखिए कि सीपी जोशी जी तो खुद चुनाव नहीं लड़ रहे हैं और एक सीट जिताने की क्षमता नहीं रखते हैं। राजेंद्र जी राठौड़ साहब हैं, वो खुद चुनाव हार रहे हैं और यहाँ वसुंधरा राजे जी के साथ में जिस प्रकार से पाँच साल इन्होंने किया, तो मैं समझता हूं कि उनके नेतृत्व को आला कमान ही नहीं माना तो जनता कैसे मानती। BJP के पास एक ही था कि अनर्गल बयानबाजी करना, पेपर चोरी के अनर्गल आरोप लगाना, भ्रष्टाचार की गलत बातें करना। उन्होंने कहीं भी ये विजन नहीं दिखाया कि हम राजस्थान के लिए Ashok Gehlot जी की सरकार ये नहीं कर पाई या कांग्रेस की सरकार ये नहीं कर, हम ये कर देंगे अलग से।